नमस्कार दोस्तों, प्रयागराज से विभिन्न तरह की परीक्षाओं की तैयारी करने वाले जो छात्र हैं वो आखिर कहाँ गायब हो गए। यह थंबनेल देखने के बाद अगर आप इस वीडियो में आए हैं और आप भी किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप शिक्षक भर्ती की कर रहे हो, चाहे आप पुलिस भर्ती की कर रहे हो या किसी भी अन्य भर्ती की तैयारी कर रहे हो और आप बेरोजगार हो, तो आपको इस वीडियो को सुन लेना चाहिए, देख लेना चाहिए। क्योंकि प्रयागराज में आपको पता है कि तरह-तरह की परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्र वहां पर रहते हैं और जी तोड़ मेहनत करते हैं। लेकिन इस समय अगर आप जाएंगे प्रयागराज के उन हॉस्टल्स में, कमरों में, तो वहां पर आप देखेंगे कि वो खाली पड़े हुए हैं। आखिर ऐसा क्यों है? ये नौबत क्यों आई? आखिर में छात्र क्यों गए? विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्र एकदम से कहाँ गायब हो गए? तो ये एक बहुत बड़ी मुहिम है बेरोजगारी को लेकर और बेरोजगार छात्रों के माध्यम से अपने भविष्य की लड़ाई को लेकर। क्योंकि आपने देखा है कि पिछले कई सालों से किसी भी तरह की किसी भी भर्ती का, किसी भी प्रकार का कोई भी विज्ञापन उत्तर प्रदेश में जारी नहीं हो रहा है और इसी से नाराज सभी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्र छात्राएं अपने कमरों से गायब हैं, अपने घरों के लिए रवाना हो गए हैं, क्योंकि वह आने वाले चुनाव में जिस जिस दिन चुनाव हो रहे हैं उनके ज़िले में वो जाकर बेरोजगारी के खिलाफ अपने वोट को देने के लिए गायब हुए, अपना वोट देना चाह रहे हैं, अपना मतदान करना चाह रहे हैं और बेरोजगारी के खिलाफ अपनी मुहिम की जो है, जो उन्होंने शुरुआत की है सब लोगों ने मिलकर, उसकी लड़ाई करने के लिए वो गायब हैं। कुल मिलाकर अपनी बेरोजगारी को वो जो इतने सालों से देख रहे हैं, इस दंश को झेल रहे हैं, उसको ख़त्म करने की इस मुहिम में शामिल होने के लिए वो अपने कमरों से गायब हैं और अपने ज़िले में जाकर वोट दे रहे हैं बेरोजगारी के खिलाफ। क्योंकि उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा है। पिछले पाँच से छः सालों से किसी प्रकार की कोई शिक्षक भर्ती उत्तर प्रदेश में देखने को नहीं मिली है, जबकि प्रत्येक वर्ष सीटेट पास कर रहे हैं प्रशिक्षु, प्रत्येक वर्ष डीएलएड करके निकल रहे हैं, बीएड करके निकल रहे हैं, किसी प्रकार की एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती नहीं आ रही है, कोई भी वैकेंसी नहीं आ रही, किसी भी प्रकार की शिक्षक भर्ती नहीं आ रही है। पुलिस विभाग में एक भर्ती आई भी तो पेपर लीक हो गया, आर ओ आर ओ विज्ञापन आया भी तो पेपर लीक हो गया। अब इससे अभ्यर्थियों में, छात्रों में काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी है, क्योंकि बहुत ही मेहनत करते हैं और इंतज़ार करते हैं अपनी परीक्षा तिथि का, और जब ऐसा कुछ होता है तो उनमें बहुत ज़्यादा नाराज़गी भी रहती है और उसी नाराज़गी को लेकर वह वोट के लिए अपने घरों से गायब हैं। हालांकि वो चुनाव खत्म होने के बाद पुनः अपनी तैयारियों में और जो भी चीज़ें की तैयारी करते हैं, वो किस भी परीक्षा की तैयारी करते हैं, उसके लिए वो जुटने वाले हैं। तो अगर आप भी एक छात्र हैं, बेरोज़गार हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस मुहिम में आप भी शामिल होइए और ज़्यादा से ज़्यादा मतदान ज़रूर करिए, ताकि बेरोज़गारी के खिलाफ जो लड़ाई सभी बेरोज़गार छात्र लड़ रहे हैं उसमें आप भी अपना योगदान दे सकें। धन्यवाद।